Hello students, welcome to Phoenix Edu. तो हम लास्ट लेक्चर में हमने THERMODYNAMICS का जो चैप्टर था वो स्टार्ट किया था। उस चैप्टर में हम आगे बढ़ रहे थे, तो उसमें आज हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोसेस देखेंगे। तो टोटल कितने टाइप की THERMODYNAMICS में आप प्रोसेस कंसिडर कर सकते हो? तो यहाँ पे आपके पास चार से पाँच टाइप की प्रोसेस होती है। एक होती है जनरल प्रोसेस और बाकी चार टाइप की प्रोसेस होती है। तो कौन-कौन सी प्रोसेस होती है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले आपके पास जो होती है ना, वो होती है पॉलीट्रोपिक प्रोसेस। ये पॉलीट्रोपिक का मीनिंग देखो, पॉली का मीनिंग क्या होता है, एक से ज़्यादा। मीन्स ये जो प्रोसेस है ना वो सबका जनरल प्रोसेस है। अगर ज-, एक ऐसा प्रो-, अ, प्रोसेस है जनरल, जनरल का मीनिंग अगर आपके पास कोई भी प्रोसेस होगी तो आप इस पॉलीट्रोपिक प्रोसेस की मदद से डिफाइन कर सकते हो। तो दूसरी कौन सी होती है आपके पास, अगर आपके पास टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो आइसोथर्मल होता है। तो आइसोथर्मल प्रोसेस, ऊपर का सेम कॉपी, यहाँ पे क्या कांस्टेंट होता है, यहाँ पे टी होता है, वो कैसा होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट। वैसे ही आपके पास आइसोबारिक प्रोसेस, आइसोबारिक में देखो आइसो मीन्स सेम, जो बार होता है ना अल्टीमेटली प्रेशर को डिफाइन करता है। तो यहाँ पे जो प्रेशर होता है ना पी, वो कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। वैसे ही बच्चों आपके पास फोर्थ टाइप की जो प्रोसेस होती है, देखो अगर आपको नहीं पता तो P V is equal to N R T. एक बार हमने पी को कांस्टेंट कर दिया, टी को कांस्टेंट कर दिया, ये तो ऑलरेडी कांस्टेंट। अभी मैं मान लो वी को कांस्टेंट करते हैं तो आइसोकोरिक, आइसो, आइसोकोरिक प्रोसेस, यहाँ पे आपके पास जो वी होता है ना वो कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। और एक आपके पास इस इक्वेशन में नहीं है जो Q, अगर आप Q को कांस्टेंट करते हो, Q means heat, कल हमने देखा था, तो उसको बोलते हैं एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस, उसमें क्या कांस्टेंट होता है, उसमें हीट मीन्स Q constant होता है। तो अब हम स्टेप बाय स्टेप हर एक प्रोसेस को इन डिटेल देखेंगे। ये जनरल प्रोसेस में भी आपको ऐसा कंफ्यूजन लग रहा होगा पॉलीट्रोपिक प्रोसेस क्या है। मान लो ये पॉलीट्रोपिक है ना वो जनरल है, मान लो आपको ये पॉलीट्रोपिक में से आइसोथर्मल बनाना है तो आप आइसोथर्मल भी बना सकते हो, इसमें, इसमें से आप आइसोबारिक भी बना सकते हो, आइसोकोरिक भी बना सकते हो, एडियाबैटिक भी बना सकते हो। तो कैसे बना सकते हैं, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस का इक्वेशन क्या होता है, तो चलो हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं पॉलीट्रोपिक प्रोसेस।
तो जो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस होती है वो जनरल प्रोसेस है, वो हमने ऑलरेडी लिखा था, जनरल प्रोसेस। अब मान लो आपके पास एक प्रोसेस है, इसका इक्वेशन क्या होता है, तो इसका इक्वेशन होता है P V raise to N is equal to constant. ये जो एन होता है ना, वेयर एन होता है पॉलीट्रोपिक इंडेक्स, ये होता है एन पॉलीट्रोपिक इंडेक्स। अब मान लो ये जनरल प्रोसेस है, कैसे जनरल प्रोसेस है, अब देखो आप एन का अलग अलग वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे ना तो आपके पास नई नई प्रोसेस बनती जाएगी। तो सबसे पहले इफ आप एन इज इक्वल टू यहाँ पे जीरो ले लो, तो अब यहाँ पे n is equal to zero substitute करो तो पी वी यहाँ पे कितना पावर आएगा, जीरो। तो किसी का भी पावर जीरो कितना होता है, वन होता है। तो यहाँ पे पी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। अगर पी कांस्टेंट है तो हम कैसे प्रोसेस बोल सकते हैं, प्रीवियस में हमने देखा था ना, आइसोबारिक, आइसोबारिक प्रोसेस हो जाएगी। अगर आप if n is equal to इसी इक्वेशन में वन सब्स्टिट्यूट करते हो तो क्या होगा आपके पास, पी वी, वी का पावर कितना आएगा, वन। तो P V is equal to constant. अब आपको पता है P V is equal to क्या होता है, एन आर टी होता है ना, एन आर टी क्या हो जाएगा, P V is equal to N R T is equal to क्या हो गया, कांस्टेंट। तो ये कांस्टेंट कब हो सकता है, जब आपके पास टेम्परेचर कैसा हो, कांस्टेंट। तो यहाँ पे कैसा, कौन सा आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल, थर्मल का मीनिंग टेम्परेचर होता है, तो आइसो का मीनिंग सेम, थर्मल का मीनिंग टेम्परेचर प्रोसेस। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो अगर आप if n is equal to आप इनफाइनाइट सब्सटीट्यूट करो तो क्या होगा, तो चलो सब्सटीट्यूट करते हैं, तो P V raise to infinite is equal to constant. अब देखो इनफाइनाइट का मीनिंग इनफाइनाइट हो जाएगा, तो इसको हम वन बाई इनफाइनाइट से डिवाइड करते हैं, जो पावर है ना उसको, तो P one by infinite V one by infinite into infinite इकट्ठ हो जाएगा। तो वन बाई इनफाइनाइट कितना होता है, जीरो, किसी का भी पावर जीरो क्या होगा, वन, किसी का भी पावर का वैल्यू कितना आएगा, वन, और यहाँ पे इंटू क्या आ जाएगा, v is equal to constant. तो ये आपके पास v constant means volume constant, तो ये कौन सी हो जाएगी, आइसोकोरिक प्रोसेस हो जाएगी। अभी मान लो n का वैल्यू आपके पास कोई रैंडम है, मान लो इफ एन का वैल्यू आपके पास है 1.4, तो पी वी रेस टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, n ले लो ना, इसका वैल्यू इतना है, इज इक्वल टू कांस्टेंट। तो अगर इसका वैल्यू इतना होता है ना तो आपके पास जो है प्रोसेस होती है उसको हम कहते हैं एडियाबैटिक प्रोसेस। यहाँ पे जो आपके पास हीट होती है वो कांस्टेंट होती है, कौन सी हो जाएगी, एडियाबैटिक प्रोसेस। अब, अब शायद आपको समझ में आया होगा, जो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है, पॉली मीन्स एक से ज़्यादा जो प्रोसेस हो रही है उसको आप डिफाइन कर सकते हो। देखो इस एक इक्वेशन से आपने एक से ज़्यादा प्रोसेस को डिफाइन कर दिया ना, इस वजह से इसको क्या कह, अ, कहते हैं हम, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस। अगर आपके पास पॉलीट्रोपिक प्रोसेस होती है तो उसके लिए आपके पास मान लो आपको मोलर हीट कैपेसिटी निकालनी है, मोलर हीट कैपेसिटी, तो उनका फॉर्मूला होता है C is equal to C is equal to C V plus R upon one minus ये जो एन है ना वो आपके पास पॉलीट्रोपिक इंडेक्स था वो है। और सिमिलरली अगर आपको वर्क डन निकालना है पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के लिए, वर्क डन डब्ल्यू, तो उसका फॉर्मूला होता है आपके पास W is equal to N R delta T और नीचे होता है वन माइनस ये जो एन मीन्स आपके पास पॉलीट्रोपिक इंडेक्स। अब सुनो, देखो मोलर हीट कैपेसिटी है, मान लो आपको हीट निकालनी है, heat, heat is equal to Q is equal to क्या होता है, N C delta T, N means mole, तो सी के जगह आप क्या लिखोगे, C V plus R upon one minus N delta T. तो आप ऐसे हीट भी निकल सकते हो। ये पॉलीट्रोपिक प्रोसेस का इक्वेशन है। ऐसे आपके पास यहाँ से जेई में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ये जो फॉर्मूला है ना उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। तो चलो हम क्वेश्चंस देखते हैं, सारे जेई के पीवाईक्यू ही है। तो सबसे पहले the specific heat at constant pressure of aerial gas obeying a equation दिया हुआ है, P V raise to two is equal to R T equation is. तो आपको क्या बताना है, specific heat at constant pressure, तो आपको स्पेसिफिक हीट कांस्टेंट प्रेशर बताना है आपको। एस अच्छा सी पी का वैल्यू कितना होगा वो आपको बताना है। तो आप क्या कौन सा इक्वेशन यूज़ कर सकते हो, तो आपको पता है, देखो यहाँ पे आपके पास इक्वेशन है Q is equal to U plus W। तो Q is equal to आप क्या लिखोगे, अगर आपके पास प्रेशर कांस्टेंट है तो यहाँ पे N C P delta T हो जाएगा, और यहाँ पे तो इसका फॉर्मूला तो फिक्स होता है N C V delta T, N C V delta T, और यहाँ पे होता है W is equal to क्या लिखते हो, पी डी वी लिखते हो ना। तो अब देखो, अब P V P into D V, तो अब देखो ये आपके पास इक्वेशन है, बट हमें जो क्या इक्वेशन दिया है, P V square is equal to R T. तो यहाँ पे अगर हम पी डेल्टा we निकाले तो हमें क्या मिलेगा, तो यहाँ पे अच्छा पी वी, अच्छा P V is equal to हम क्या लिख सकते हैं, एन आर टी लिख सकते हैं। P V into V is equal to R T, तो P V is equal to N R T into V is equal to R T. तो यहाँ से टी टी कैंसिल होगा, उससे बेटर चलो यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन करते हैं हम। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी यहाँ पे हो जाएगा two V D V plus आपके पास हो जाएगा, यहाँ पे आपके पास प्रेशर कांस्टेंट है तो इस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर डी टी हो जाएगा। अब देखो डायरेक्ट इसका डिफ्रेंशिएशन क्यों हुआ, क्योंकि आपके पास प्रेशर ऑलरेडी कांस्टेंट है, उसने बोल दिया है। तो आपको तो क्या चाहिए, पी डी वी चाहिए, तो P D V is equal to आप क्या लिख सकते हो यहाँ पे, R D T by V लिख सकते हो। तो वी इज इक्वल टू, अच्छा अब ये इक्वेशन आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट करो तो आपके पास इक्वेशन क्या हो जाएगा, N C P delta T is equal to N C V delta T plus P D V की जगह आप क्या रखोगे, R D T by V, R D T by V. अच्छा तो अभी सुनो यहाँ पे देखो delta T delta T delta T cut हो रहा है, तो N C P is equal to N C V plus R divided by V. तो अभी आपके पास यहाँ पे, अच्छा ये जो टू है वो नीचे जाएगा, तो ये टू यहाँ पे भी आएगा, ये टू यहाँ पे भी रहेगा। अब देखो यहाँ पे इक्वेशन कब मैच हो सकता है, जब आप इफ यहाँ पे एन का वैल्यू आपको वन लेना होगा, वन, तो आपके पास क्या C P is equal to C V plus R upon two V. कौन सा इक्वेशन सही हो जाएगा, ऑप्शन फोर। अब देखो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपने n is equal to one क्यों सब्सटीट्यूट किया, क्योंकि आपके पास जो इक्वेशन था ना यहाँ पे एन आर टी होता है, बट यहाँ पे देखो यहाँ पे आर टी का कोफिशिएंट कितना है, वन है, तो आपको समझना पड़ेगा कि यहाँ पे आपको मोल कितना लेना होगा, एक मोल। अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपके पास दूसरा कोई क्वेश्चन है, यहाँ पे क्या बोल रहा है आपको, तो P T is equal to K दिया हुआ है और, अ, यहाँ पे this in this process the temperature of the gas is increased by delta T, the amount of heat absorbed by the gas is, तो आपको हीट कितनी एब्जॉर्ब होगी वो बताना है। यहाँ पे n is equal to आपको कितना दिया हुआ है, वन मोल दिया हुआ है, मोनोएटॉमिक गैस दिया हुआ है। V T is equal to आपको क्या दिया है, कांस्टेंट, ठीक है।
और यहाँ पे टेम्परेचर डेल्टा टी इंक्रीज हो रहा है तो आपको हीट, अब देखो आपको क्यू निकालना है। अब जनरल प्रोसेस के लिए वी टी आपको यहाँ पे दिया है, तो जनरल प्रोसेस के लिए आप क्या लिखोगे, एन सी डेल्टा टी, इसका आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पे सी इज इक्वल टू आप क्या लिखोगे, C V plus R upon one minus polytropic index. तो अब देखो आपको ओनली जस्ट एन का वैल्यू फाइंड करना है, वो यहाँ पे सब्सटीट्यूट करना है। और सी वी का वैल्यू कितना होता है, F by two R plus R upon one by N. तो अब देखो पी वी आपके पास जो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस होती है उसमें P V raise to N is equal to constant होता है, बट यहाँ पे वी टी दिया हुआ है, V T is equal to क्या है, कांस्टेंट है। तो आपको पी वी में कन्वर्ट करना है, पी वी, तो वी तो ऑलरेडी है, इसको तो ऐसे ही रखो। अब इसको क्या करना पड़ेगा, चेंज करना होगा। तो P V is equal to क्या होता है, P V is equal to N R T, उसमें एन आर अगर कांस्टेंट है तो P V proportional to T हो जाएगा। तो टी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, टी की जगह मैं वी टी लिख सकता हूँ, तो we into T की जगह मैं पी वी लिख सकता हूँ, तो P V is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, P V square is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो यहाँ पे आपको एन का वैल्यू कितना मिला, तो वो वैल्यू यहाँ पे आप सब्सटीट्यूट कर दो, तो आपके पास क्या हो जाएगा, C is equal to, ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, C is equal to, देखो आपको कौन सा यहाँ पे गैस दिया हुआ है, मोनोएटॉमिक। मोनोएटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, थ्री होता है, तो three by two R plus R upon one minus two, तो three by two R plus ये माइनस कितना हो जाएगा, माइनस वन होगा। तो अब इसका यहाँ पे टू बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा, three minus two means R by two हो जाएगा। तो सी का वैल्यू कितना है, आर बाई टू। अब आपको तो क्यू चाहिए ना, तो क्यू इज इक्वल टू क्या होता है, N C delta T, N का वैल्यू वन सब्सटीट्यूट करो, सी का वैल्यू आर बाई टू आया और डेल्टा टी की जगह डेल्टा टी ही रखो, तो आपके पास कितना हो जाएगा, R by two into delta T. कौन सा ऑप्शन सही होगा आपके पास, ऑप्शन वन। ये सारे जेई के पी वाई क्यू है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं जेई में। आगे देखते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपने पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के देखे हैं। अब देखो हम उसके बाद में जो हमारी प्रोसेस थी ना, कौन सी प्रोसेस थी यहाँ पे, आइसोथर्मल। तो हम स्टेप बाय स्टेप वो भी आइसोथर्मल भी देखेंगे, उसके बाद अब हम आइसोबारिक, आइसोकोरिक, एडियाबैटिक सब process in step by step देखेंगे। तो अब हमारे पास जो प्रोसेस है, सबसे पहली प्रोसेस वो है आइसोथर्मल प्रोसेस। अब देखो आइसोथर्मल जो प्रोसेस होता है, आइसोथर्मल, थर्मल मीन्स टेम्परेचर, तो यहाँ पे टेम्परेचर आपके पास कैसा होगा, कांस्टेंट। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, टी कांस्टेंट, अब देखो PV is equal to nRT आपको इक्वेशन पता है। अगर उस इक्वेशन का आप यूज़ करोगे PV is equal to nRT, तो यहाँ पे T constant है। अगर N भी कांस्टेंट हुआ तो PV is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। ये कांस्टेंट कब हो सकता है, जब आपके पास T और N, R तो ऑलरेडी कांस्टेंट है। ये कब हो सकता है, जब if T and, अब N is equal to क्या लिख सकते हो, given mass upon molecular mass. तो आपको T और स्मॉल m कैसा करना होगा, R constant, R constant, ठीक है। तो अच्छा, अब ये कांस्टेंट है तो मैं यहाँ पे अलग अलग वैल्यू अलग अलग पे लिख सकता हूँ, पी वन we one भी लिख सकता हूँ, पी टू we to भी लिख सकता हूँ, कुछ भी लिखूंगा, बट दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होगा ऑलवेज कितना होगा, आर टी जितना, और वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। अगर ये कांस्टेंट है तो मान लो अभी मुझे ग्राफ बनाना है, मैं यहाँ पे P versus V का ग्राफ बना रहा हूँ, तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा। तो देखो यहाँ पे मुझे ग्राफ बनाना है तो मेरे पास तो यहाँ पे PV is equal to क्या है, कांस्टेंट है। अब देखो इस ग्राफ का स्लोप क्या होगा, dP upon dV। तो मैं यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन दोनों साइड ले रहा हूँ क्योंकि मुझे स्लोप निकालना है। तो P dV plus V dP, और ये पूरा तो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो। तो मुझे slope, slope is equal to क्या, अच्छा P D V is equal to क्या हो जाएगा, माइनस वी डी पी। तो slope is equal to Y upon X means delta P upon delta V. तो delta P upon delta V, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, P by V is equal to मुझे क्या मिलेगा, स्लोप मिलेगा, ये स्लोप है और ये नेगेटिव है। इसका मीनिंग क्या है, अगर आप P versus V का ग्राफ बनाते हो आइसोथर्मल प्रोसेस में तो उसका जो स्लोप होता है माइनस पी बाई we होता है। माइनस का मीनिंग नेगेटिव, नेगेटिव का मीनिंग जो आप यहाँ पे लाइन ड्रॉ करोगे वो उसका एंगल 90 से ज़्यादा होना चाहिए। तो उसका जो आपके पास लाइन्स आती है ना वो ऐसी आती है आइसोथर्मल के लिए। अब वो नेगेटिव है, देखो ये जो आप आपने बनाया है ना, यहाँ पे आप स्लोप निकालोगे ना टेंजेंट का स्लोप, वो 90 से ज़्यादा होगा, मीन्स ए नेगेटिव है। ऑलवेज इसका जो ग्राफ होता है ना वो नेगेटिव होता है। अब आप टेम्परेचर चेंज करते हो तो ये जो आपका ग्राफ होता है ना वो ऐसे ऊपर शिफ्ट होता है। ये टी वन है, ये टी टू है, ये टी थ्री है, टी फोर है। ये यहाँ पे इसके लिए क्या रिलेशन लिख सकते हो, सबसे ज़्यादा टेम्परेचर ऊपर वाले का होगा, ये फोर। अब देखो मुझे कैसे पता चला कि इस ऊपर जाएंगे ना तो टेम्परेचर का इंक्रीमेंट होगा, तो आपको पता है देखो PV is equal to क्या होता है, एन आर टी होता है। अब देखो मैंने ऐसे लाइन बना दिया ऐसे, तो ये स्ट्रेट लाइन के लिए क्या कांस्टेंट है, P constant हो गया। तो अब इन, इसका मीनिंग क्या है, देखो यहाँ पे टेम्परेचर चेंज हो रहा है, टेम्परेचर के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे वॉल्यूम भी, यहाँ पे वॉल्यूम we है, वो भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है।
ठीक है। तो अगर ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप आगे जा रहे हो तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, इंक्रीज, वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो टेम्परेचर में भी क्या होना चाहिए, इंक्रीज। तो इस वजह से आप ऊपर जाते हो ना तो टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज होता है, ये आपको पता होना चाहिए। और आपके पास जो आइसोथर्मल प्रोसेस होती है ना, तो मान लो आपके पास जो बाउंड्री है वो कैसी होनी चाहिए, isothermal process. Isothermal means temperature same रखना है। मान लो आपके पास दो सिस्टम है, दोनों का टेम्परेचर सेम करना है, एक, एक का टेम्परेचर ज़्यादा है, एक का टेम्परेचर कम है, तो दोनों के बीच में जो बाउंड्री होगी वो कैसी होनी चाहिए, एक्सचेंज, हीट एक्सचेंज हो जाए तब दोनों का टेम्परेचर सेम रहेगा। तो वो जो आपके पास बाउंड्री है ना वो परफेक्टली कंडक्टिंग होनी चाहिए, परफेक्टली कंडक्टिंग बाउंड्री। अच्छा, और ये जो प्रोसेस होती है ना वो स्लो होती है, जो हीट का ट्रांसफर होता है ना वो स्लो होता है, स्लो प्रोसेस होता है, ठीक है। आपने ग्राफ देख ली। अब देखो आपके पास, अ, फर्स्ट लॉ था आपके पास Q is equal to U plus W। तो आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए आपको अलग-अलग वैल्यू यहाँ पे लिखना है। आइसोथर्मल, अच्छा जो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है ना क्वांटिटी, वो कैसी हो जाएगी, यहाँ पे जीरो हो जाएगी। टेम्परेचर पे कौन डिपेंड करता है, इंटरनल एनर्जी। इंटरनल एनर्जी है आपके पास, उसका formula N C V delta T होता है। तो यहाँ पे आइसोथर्मल के लिए आप क्या लिखोगे, सबसे पहले आपके पास internal energy U is equal to क्या हो जाएगा, N C V delta T. But आपके पास टेम्परेचर तो कैसा है, चेंज इन टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, तो N C V T minus T is equal to कितना हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ पे आपके पास you zero हो गया। तो अब आपके पास Q, फर्स्ट लॉ यूज़ करो आप, तो Q is equal to U plus W होता है। तो यहाँ पे Q और W कैसा हो जाएगा, दोनों सेम हो जाएंगे। तो Q is equal to W, but Q और W का वैल्यू कितना होगा आपको निकालना है। तो देखो W is equal to आपको पता है ना integration of P D V होता है। अब देखो P V का वे-, P का वैल्यू आपको, अच्छा इसका इंटीग्रेशन करना है, तो P V is equal to N R T, P V is equal to N R T, तो आपको P का वैल्यू निकालना है, तो P V is equal to N R T, तो P is equal to क्या लिख सकते हो, N R T by V। तो यहाँ पे आप सब्सटीट्यूट करो N R T by V, यहाँ पे डी वी लो। अब इसका इंटीग्रेशन लो we one से we to, तो आपको क्या मिलेगा, एन आर टी तो पूरा कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, एन आर टी पूरा कांस्टेंट है, one by x D x, तो एल एन एक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, L N V two minus L N V one, तो इसको क्या लिख सकते हो, N R T L N V two by V one, ऐसे लिख सकते हो आप। अब सुनो, यहाँ पे L N means natural log, अगर आपको टेन का बेस में कन्वर्ट करना है तो N R T two point three nought three log ten base V two by V one. अब आपको पता है, देखो यहाँ पे आपके पास जो पीवी का जो मल्टीप्लिकेशन था वो कैसा था, कांस्टेंट था, तो मैं यहाँ पे ऐसे लिख सकता हूँ P inversely proportional to V, ये कांस्टेंट है तो मैं V को नीचे लिख सकता हूँ ना, तो P और V इसमें क्या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो देखो यहाँ पे ये जो मेरे पास equation in terms of V, V है, अगर मुझे P में कन्वर्ट करना हो तो क्या हो जाएगा, टू की जगह वन आ जाएगा और वन की जगह क्या आ जाएगा टू। तो N R T, N R T L N P one by P two ऐसा हो जाएगा। तो आपने देखो Q is equal to W और U भी आपने देख लिया, Q is equal to U plus W first law सारे टर्म्स देख लिए। अब आपके पास एक होता है heat capacity, molar heat capacity, उसका वैल्यू कितना होता है वो हम देखते हैं। देखो Q is equal to आपके पास होता है N C delta T। तो अगर आपको C define करना है, C, C क्या है, molar heat capacity, molar heat capacity is equal to क्या लिख सकते हो आप, Q upon N delta T। अब देखो डेल्टा टी तो कितना हो जाएगा, T minus T zero, तो वन बाई जीरो क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। तो molar heat capacity isothermal process के लिए कितनी होती है, इनफाइनाइट होती है। तो ये आपके पास पूरी इन डिटेल। अच्छा मान लो आपके पास यहाँ पे P versus T, P versus V है, सिमिलरली आपको ग्राफ यहाँ पे कितने पॉसिबल हो सकते हैं, P V is equal to N R T, ये दोनों निकाल दो तो आपने PV का देख लिया। अब आप देख रहे हो, मान लो आपको ग्राफ दिया है, PV देख लिया, अब VT का पेयर बनाते हैं, यहाँ पे V है, यहाँ पे T है, दूसरा पेयर किसका बन सकता है, P और T का, यहाँ पे P ले लो, यहाँ पे T ले लो। अब देखो आइसोथर्मल प्रोसेस है, आइसोथर्मल का मीनिंग टेम्परेचर कांस्टेंट, तो आपके पास ऐसे स्ट्रेट लाइन आएगी। इसका मीनिंग क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, इसका मीनिंग क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है। अलग ग्राफ आ गया तो आपको समझना पड़ेगा टेम्परेचर कैसे कांस्टेंट कर सकते हैं। तो ये आपके पास पूरी आइसोथर्मल प्रोसेस हो गई। अब देखते हैं हम एडियाबैटिक प्रोसेस। देखो एडियाबैटिक प्रोसेस होती है ना, वो फास्ट प्रोसेस होती है, फास्ट। अब इसमें ना आपके पास हीट का ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है। तो अगर आपको कोई भी आपके पास दो सिस्टम है, उसमें अगर आपको हीट का ट्रांसफॉर्मेशन नहीं करना है तो आपके बीच में जो बाउंड्री होनी चाहिए वो परफेक्टली कैसी होनी चाहिए, इंसुलेटिंग बाउंड्री होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो आपके पास बाउंड्री होती है ना, वो कैसी होती है, परफेक्टली Insulating boundary. अच्छा, अब यहाँ पे आपको पता है जो Q होता है वो Q कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। Q constant है तो आप डेल्टा Q लिखोगे, delta Q means Q2 minus Q1, वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Q constant है, हीट, हीट का यहाँ पे एक्सचेंज नहीं हो सकता। अच्छा, अब यहाँ पे अगर, अच्छा आप फर्स्ट पहले आपके पास P versus V का अगर आपको ग्राफ बनाना है तो इसका ग्राफ कैसे आएगा देखते हैं हम। इसका जो इक्वेशन होता है वो पहले देखते हैं इसका इक्वेशन। तो एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए P V raise to gamma is equal to आपके पास होता है कांस्टेंट। जो गामा होता है ना वो होता है C P upon C V का रेशियो होता है। C P means molar heat capacity at constant pressure और सी वी होता है molar heat capacity at constant volume. तो अब ये कांस्टेंट है, तो अब देखो यहाँ पे मैं अलग अलग पे लिखूंगा, P one V one raise to gamma, यहाँ पे टू लिखूंगा, गामा is equal to, ये सब कैसा हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। अब देखो ये P और V के लिए रिलेशन है ना, आपके पास P V is equal to क्या होता है, एन आर टी होता है। अब आर टी एन टी निकाल दो तो पी वी और टोटल आपके पास ऐसे तीन वेरिएबल है, पी वी और टी। तो ये फर्स्ट इक्वेशन आपने पी और वी में लिखा। अब ऐसा मान लो आप क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो तो आपको वी टी में भी तो कहीं पे पूछ सकता है ना इसके करस्पॉन्डिंग क्वेश्चन। तो अगर आपको यही इक्वेशन वी टी में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कर सकते हो, टोटल कितना पेयर बन सकता है, पी वी टी, ये फर्स्ट पेयर, ये सेकेंड पेयर और ये लास्ट और फर्स्ट थर्ड पेयर। तो ये फर्स्ट लिख लिया फर्स्ट के लिए। अब दूसरा किस में लिखना है, वी और टी में। तो देखो we already है ना यहाँ पे, तो वी को मत चेंज करो, वी को ऐसे ही रखो। अब पी को किस में चेंज करना होगा आपको, वी में। तो आपको पता है देखो P V is equal to N R T, N R constant है, तो पी वी प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, टी। तो पी की जगह आप क्या लिख सकते हो, पी की जगह लिख सकते हो आप टी बाई we. तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, T by V is equal to क्या, इसका raise to gamma already is equal to constant. तो यहाँ पे आपके पास क्या इक्वेशन मिल जाएगा in terms of T into V, T V raise to gamma minus one is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। ये आपका रिलेशन किस में हो गया, टी और वी में। अब आपको last and first third equation बनाना है पी और टी में। ये फर्स्ट इक्वेशन से ही आप सोचो, देखो यहाँ पे पी और टी में चाहिए तो पी को चेंज नहीं करना है, इसको ऐसे ही रखना है। अब किसको, इसको ऐसे ही रखना है क्योंकि आपको पी चाहिए और दूसरा क्या चाहिए, टी चाहिए। अब वी नहीं चाहिए ना, तो वी को अगर आपको नहीं चाहिए तो वी की जगह आपको क्या लिखना होगा, टी। तो आपको पता है P V is equal to P V is equal to N R T. अब इसमें एन आर कॉन्स्टेंट हो तो P V proportional to T, तो वी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, वी की जगह लिख सकता हूँ टी बाई पी। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, T by P raise to gamma, तो दोनों को पावर मिलेगी, गामा नीचे भी गामा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा P one minus gamma T raise to gamma is equal to क्या हो जाएगा कॉन्स्टेंट। जितने भी पॉसिबल इक्वेशन है सारे हमने लिख दिए। आपको देखो ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है, एक मेन फॉर्मूला याद रखो आप, उसमें से ये सारे इक्वेशन आप बना सकते हो। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इक्वेशन एक जगह में से दूसरे में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो सारे इक्वेशंस हो गए। अब हम ग्राफ देखते हैं। ग्राफ देखो यहाँ पे आपके पास P है, यहाँ पे आपके पास V है। अब आप यहाँ पे ग्राफ कैसे बनाओगे, तो PV आपके पास है तो P और V raise to gamma is equal to constant. तो आपको ग्राफ बनाना है तो आपको पहले तो स्लोप निकालना होगा इस इक्वेशन में। स्लोप के स्लोप आप निकालोगे तो उसके बाद आप प्रेडिक्ट कर सकते हो उसका ग्राफ कैसा आएगा। तो यहाँ पे देखो इसका डिफ्रेंशिएशन करो तो गामा आगे आ जाएगा V gamma minus one D V plus D P is equal to क्या हो जाएगा जीरो। इसका स्लोप क्या होगा D P by D V, दो D P upon D V is equal to आप क्या लिखोगे पी आर अपॉन वी। यहाँ पे आपके पास है अच्छा गामा, यहाँ पे एक पावर आगे लो माइनस वन करो डी डी वी, इसको ऐसे ही रखो, डी पी इसको वहाँ पे भेज दिया, ठीक है। तो अभी आपको क्या चाहिए D P upon D V, तो आपके पास यहाँ पे इक्वेशन मिलेगा वो gamma P V raise to gamma minus one upon V raise to gamma, यहाँ पे नेगेटिव है तो ये आपके पास जो इक्वेशन हो जाएगा माइनस गामा पी, और ये नीचे भेजो तो ये minus gamma plus one means minus gamma P by V हो जाएगा स्लोप। ये क्या है आपके पास स्लोप है, किसके लिए, पी वर्सेस we के ग्राफ के लिए। अब देखो यहाँ पे इसका स्लोप पहले तो नेगेटिव है और गामा टाइम्स ज़्यादा है, तो इसका जो आपके पास ग्राफ आएगा ना वो ऐसा आएगा। अब देखो यहाँ पे आपके पास ये जो ग्राफ है उसमें क्या स्पेशलिटी, इसका जो स्लोप होगा वो नेगेटिव है, नेगेटिव मीन्स 90 से ज़्यादा एंगल बनाना है, कितना है minus gamma P by V. अब आपको पता है गामा को मैं बाहर ले लूँ माइनस पी बाई we, वो किसका स्लोप था, वो था आपके पास आइसोथर्मल का। देखो स्लोप अगर आपको याद रखना है ना आइसोथर्मल और एडियाबेटिक के लिए कैसे याद रख सकते हो, slope is equal to Y upon X, तो means delta P by delta V, delta P by delta V is equal to P की जगह पी ही रखना है, वी की जगह वी ही रखना है, दोनों में एडियाबेटिक और आइसोथर्मल, बट दोनों का स्लोप होता है वो नेगेटिव होता है तो माइनस भी रखना है दोनों में। बट यहाँ पे जो एडियाबेटिक होता है ना उसमें यहाँ पे गामा आता है तो यहाँ पे इंटू गामा भी करना है, वहाँ पे गामा नहीं करना है। तो आपके पास जो एडियाबेटिक का स्लोप होता है ना वो आइसोथर्मल से गामा टाइम्स ज़्यादा होता है, तो मीन्स ये बहुत तेज़ी से ऐसे गिरता है, गामा टाइम्स ज़्यादा ऐसे तेज़ी से गिरता है। और अगर आप आइसोथर्मल का बनाओगे तो ऐसा आएगा, और बट इस यहाँ पे गामा टाइम से तो बहुत तेज़ी से गिरेगा ऐसे। तो आपके पास P versus V का ग्राफ हो गया। अब आप देखो Q is equal to U plus W, आपके पास फर्स्ट लॉ, उसमें Q, U और W सबका फॉर्मूला लिखते हैं। तो देखो पहले तो Q आपको पता है एडियाबेटिक प्रोसेस है, तो Q constant है, तो डेल्टा Q कितना हो जाएगा जीरो। तो आप फर्स्ट लॉ यूज़ करो, D Q is equal to D U plus del W, ये तो जीरो हो गया। तो आप क्या लिख सकते हो डी यू और आपके पास जो W होगा वो कैसा होगा, सेम होगा बट नेगेटिव में। अब सुनो, अब W का फॉर्मूला आप कैसे लिखोगे? W का फॉर्मूला हमने ना ऑलरेडी ऑलरेडी हमने ना पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के लिए डिफाइन किया हुआ है। देखो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे पॉलीट्रोपिक प्रोसेस, अब सेम इक्वेशन आपके पास है, यहाँ पे पी वी रेस टू, यहाँ वहाँ पे गामा था, यहाँ पे एन है, तो वर्क डन क्या लिख सकते हो, N R delta T upon one minus यहाँ पे गामा हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे N R T one minus gamma, ये वर्क डन है और नेगेटिव कर दिया तो आपको इंटरनल एनर्जी मिल जाएगी। अब इसमें ही अगर आपको heat molar heat capacity Q is equal to N C delta T define करोगे तो C is equal to क्या हो जाएगा, Q upon N delta T। अब Q तो कितना है, जीरो है, तो मोलर हीट कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये आपने ऑलमोस्ट सारे जितने भी पॉसिबल्स इंफॉर्मेशन है एडियाबेटिक प्रोसेस के लिए वो आपने यहाँ पे देख लिए। तो चलो हम इसके करस्पॉन्डिंग थोड़े से क्वेश्चंस करते हैं। तो सबसे पहला questions, which one is the correct option for the two different thermodynamics process. अब देखो यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पे सही कौन सा है, दो सही कौन से है।
तो देखो फर्स्ट वाला P versus V, अब ये आइसोथर्मल होता है तो एडियाबेटिक बहुत तेज़ी से गिरता है ना, तो बहुत तेज़ी मीन्स वो ऐसा होना चाहिए, बट उसने एडियाबेटिक तो ऐसे बना दिया तो ये तो गलत हो जाएगा। फिर यहाँ पे V versus T का ग्राफ देखो। अब देखो यहाँ पे T means temperature, temperature means isothermal, तो ऐसे स्ट्रेट लाइन बनाओगे तो आइसोथर्मल ही आएगा। अब एडियाबेटिक उसने ना ऐसा लाइन बनाया है। अब मैंने जो आपको ग्राफ बताया था वो P versus V के लिए बताया था ना, V versus T के लिए नहीं बनाया था। तो अगर आपको देखो P V raise to gamma is equal to क्या होता है, कांस्टेंट। तो यहाँ से अब देखो आपको V और T के लिए कमेंट करना है तो V को ऐसे ही रखो, P V proportional to क्या होता है T, तो यहाँ पे T by क्या हो जाएगा V, यहाँ पे gamma is equal to constant, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा T V gamma minus one is equal to constant. अब आप क्या करो, आप इसका स्लोप निकालो। इसका जो आप स्लोप निकालोगे तो slope means y upon x, तो delta y upon delta t, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करो तो d T V gamma minus one plus यहाँ पे T gamma minus one V gamma minus minus one minus two d V is equal to zero हो जाएगा स्लोप। तो वहाँ पे इसको वहाँ पे भेज दो, T gamma minus one minus two d V d T V gamma minus one, तो यहाँ पे d V by d T, इसका स्लोप हो गया ना, स्लोप is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे V gamma minus one V gamma minus two negative gamma minus one. जो गामा की वैल्यू होती है एक से ज़्यादा होती है और किसी का भी power always positive, A भी पॉजिटिव, ए भी पॉजिटिव, ए भी पॉजिटिव और आगे नेगेटिव, मीन्स इसका जो स्लोप आएगा वो कैसा आएगा, नेगेटिव, नेगेटिव मीन्स 90 से ज़्यादा, तो ये सही ऑप्शन है आपके पास। सिमिलरली आप इसका चेक करोगे पी वर्सेस टी का, तो इसका आपके पास जो स्लोप आएगा वो नेगेटिव आएगा। ऐसे सिमिलरली आपको प्रोसेस करना है, तो ये आपके पास कैसा हो जाएगा, गलत। और इसका जो स्लोप आएगा, पहला तो, पहले तो देखो यहाँ पे आपको है ना P दिया हुआ है और उस पर ऐसे लाइन बनाया है, तो ये आइसोथर्मल नहीं होगा, कौन सा होगा, आइसोबारिक होगा ना, तो ऑलरेडी, ऑलरेडी कैसा हो गया है, रॉन्ग हो गया है। अब यहाँ पे देखो T है तो आइसोथर्मल सही है। अब आपको दूसरा क्या देखना है, ए वाला कर्व देखना है। अब वो देखने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्यों देख, अच्छा देखो आपको सी आता है वो तो पता ही है, तो ऑप्शन सी, ऑप्शन सी यहाँ पर है, बट ए नहीं आता तो ए ऑप्शन नहीं हो सकता। आपके पास बी, बी भी नहीं आता तो ए ऑप्शन भी नहीं हो सकता, तो और डायरेक्टली ऑप्शन कौन सा हो सकता है, अभी कौन सा पॉसिबिलिटी बची है, ऑप्शन बी, बी वाले, बी मीन्स सी और डी। अगर इसका आप निकालोगे तभी भी इसका जो स्लोप आएगा ना वो पॉजिटिव आएगा, तो आपके पास ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, कोई एक गैस है जो इस इक्वेशन को फॉलो कर रहा है, शायद इक्वेशन हमने देख लिया है।
वो इक्वेशन हो चुका है, इक्वेशन ऑलरेडी देख लिए। अब ये इक्वेशन देखते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, a monoatomic ideal gas initially at temperature T one. तो अभी आपके पास ये जो फ्रिक्शनलेस पिस्टन है, तो यहाँ पे आपको अल्टीमेटली दो टेम्परेचर दिया हुआ है, टी वन टी टू और एल वन एल टू आपको लेंथ दिया हुआ है। तो आपको T one by T two क्या होगा वो आपको बताना है। T one by T two का वैल्यू क्या होगा वो आपको बताना है। क्या इन्फॉर्मेशन आपको दिया हुआ है, तो मोनोएटॉमिक आइडियल गैस है, और यहाँ पे दूसरा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दिया हुआ है जो सडन, सडनली कहाँ पे होता है, कौन सी प्रोसेस में रैपिडली तेजी से प्रोसेस होती है, तो आपको पता है एडियाबैटिक प्रोसेस। तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कौन सी प्रोसेस है, एडियाबैटिक प्रोसेस। अब देखो आपको टी वन टी टू निकालना है, तो आपके पास रिलेशन क्या हो सकता है, आपके पास देखो एक तो P V is equal to N R T, तो ऐसा तीनों में इक्वेशन है ना, आपको कौन सा यूज करना है। देखो यहाँ पे लेंथ दिया है तो लेंथ है ना ए इंटू एल लिख सकते हो, तो आपको वॉल्यूम चाहिए क्योंकि इन टर्म्स ऑफ लेंथ में कमेंट करना है, और किसका कमेंट करना है, टेम्परेचर का, तो आपके पास टेम्परेचर भी होना चाहिए, तो टेम्परेचर और वॉल्यूम हो ऐसा इक्वेशन। तो नहीं याद है तो कोई बात नहीं, P V raise to gamma ये तो याद है, is equal to constant. अब देखो आपको क्या वी तो चाहिए ना, वी तो चाहिए, तो इसको ऐसे ही रखो, पी की जगह, पी की जगह आप टी बाई वी लिख सकते हो, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, T by V, V raise to gamma is equal to क्या होता है, कांस्टेंट। अब देखो यहाँ पे T V gamma minus one is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। अब आपको one one is equal to क्या हो जाएगा, टू टू। अब आपको T one by T two चाहिए, तो T one by T two is equal to क्या हो जाएगा, V two by V one gamma minus one. अब V two by V one means second volume minus first volume, तो यहाँ पे ए, एरिया इंटू लेंथ लिख सकते हैं, एरिया इंटू लेंथ लिख सकते हैं, गामा माइनस वन, ये कट हो जाएगा, L two by L one, gamma का वैल्यू कितना दिया हुआ है, अच्छा तो आपके पास मोनोएटॉमिक गैस है, मोनोएटॉमिक के लिए जो गामा होता है वो होता है फाइव बाई थ्री, तो यहाँ पे आप five by three minus one लिखोगे तो L two by L one इसका वैल्यू हो जाएगा टू बाई थ्री, तो L two by L one two by three option D हो जाएगा। तो आज का लेक्चर हम यहाँ तक रखते हैं। Thank you.